हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, आज हम लोग एनालिसिस करने वाले हैं जो टेस्ट आपका हुआ था बुधवार को, उस टेस्ट का जो है वो पूरे तरीके से हम लोग जो है आज विश्लेषण करने का प्रयास करेंगे कि आ, कितने मार्क्स का था टेस्ट, कितने लोगों ने दिया और टॉप रैंकिंग जिन्होंने हासिल की है वो टॉप टॉप रैंकर कौन से हैं। आइए पहले हम इस टेस्ट के बारे में जान लेते हैं कि हमने कब कराया था। तो ये टेस्ट था आपका all India full mock test, test number nine था। टेस्ट नंबर नाइन से पहले आठ टेस्ट ऑलरेडी जो है फुल मॉक ऑलरेडी आपको करवाए जा चुके हैं और वो सभी टेस्ट अभी भी एप्लीकेशन पे एक्टिव हैं। अगस्त तक की मैंने उसमें डेट डाल रखी थी, जिस दिन वो एक्सपायर हो जाएंगे मैं वापस से उसको एक्टिव कर दूंगी। अनलिमिटेड अटेम्प्ट्स के साथ जो है वो टेस्ट आपके एक्टिव हैं, आप कभी भी उनको कर सकते हैं। जो अभी का टेस्ट था, ये टेस्ट आपका 22 जुलाई को था सुबह 10 बजे से, ठीक है, 22 जुलाई को सुबह 10 बजे से था और 23 जुलाई सुबह 10 बजे तक ये आपका टेस्ट था। इसमें टेस्ट की अगर हम लोग बात करें, टेस्ट के फीचर्स क्या-क्या थे, चलिए देखते हैं। जो टेस्ट है देखो यहाँ पे जो हमारा ऑनलाइन एप्लीकेशन है और जो लाइब्रेरी साइंस का बैच है, इसके अंदर 6571 स्टूडेंट्स जो है वो इनरोल्ड हैं, यानी कि इसमें शामिल हैं। लेकिन टेस्ट को दिया कितने बच्चों ने, केवल 201 स्टूडेंट्स ने दिया है टेस्ट। तो 201 जो स्टूडेंट्स हैं, जो 201 स्टूडेंट्स हैं, अगर देखा जाए तीन घंटे का जो टाइमिंग था, उस टाइमिंग का एवरेज अगर निकाला जाए तो पर स्टूडेंट 40 मिनट्स में ही आप लोगों ने पूरे के पूरे 150 क्वेश्चन करे हैं। अगर हम लोग एवरेज स्कोर की बात करें तो 300 नंबर का आपका पेपर था, जिसमें 164.48 मार्क्स जो है आपका एवरेज स्कोर जो है वो बन रहा है और ग्रेड जो है एवरेज क्या बन रही है, बी बन रही है। यानी कि मेजॉरिटी जो स्टूडेंट्स हैं वो क्या अटेम्प्ट किए हैं, कौन से ग्रेड हासिल किए हैं, बी हासिल किए हैं। ये जो है ग्राफ है हमारा, बेसिकली ग्रेड ए वाले जो है ये हैं, बी वाले ये हैं, सी वाले ये हैं, डी वाले ये हैं, ई वाले ये हैं और एफ ग्रेड भी कई लोगों की आई हुई है, तो एफ ग्रेड वाले भी हमारे स्टूडेंट्स यहाँ पे आपको दिखेंगे। चलिए आगे चलते हैं, हम लोग टॉप रैंकर्स की बात करते हैं। ये हैं हमारे टॉप थ्री रैंकर्स जिन्होंने टॉप थ्री में अपनी पोजीशन सिक्योर की है। राजेश जिनके मार्क्स हैं 295.34, इनकी फर्स्ट रैंक आई है। राजेश को जहाँ तक मैं समझती हूँ जितने भी टेस्ट सीरीज हमारे एप्लीकेशन पे किया गया है, राजेश एक ऐसा नाम है जो हमेशा टॉप फाइव में मुझे मैक्सिमम नज़र आया हुआ है, तो अच्छी प्रिपरेशन है, मैं इनकी मान सकती हूँ। सुनील गोधारा दो सौ बयानवे नंबर के साथ जो है वो सेकेंड रैंक पे हैं। सुरेश दो सौ बयानवे मार्क्स के साथ थर्ड रैंक पे हैं। ठीक है, अब दो सौ बयानवे पॉइंट ज़ीरो दो, दो सौ बयानवे पॉइंट ज़ीरो दो, इन दोनों के मार्क्स अगर आप देखेंगे तो सेकंड और थर्ड रैंकर्स के मार्क्स जो हैं वो क्या हैं, सेम हैं। लेकिन सेकंड और थर्ड इनको क्यों मिला है, क्योंकि जो अटेम्प्ट का टाइमिंग होगा इनका वो जो है डिफरेंट डिफरेंट होगा। ये मैंने खोला है, सेकेंड रैंक पे जो थे 32 मिनट्स 52 सेकेंड्स में जो है इन्होंने किया है, 32 मिनट 50 सेकेंड में जो है इन्होंने किया है। थर्ड रैंक वाले को हम देखते हैं, थर्ड रैंक वाले ने कितनी देर में किया है, क्योंकि मुझे जहाँ तक लगता है टाइमिंग को लेकर के ही, हाँ थर्ड वाले ने देखिए एक घंटा छः मिनट लिया है इसको करने के लिए, तो टाइम के हिसाब से जो है वो रैंकिंग में इनके फ़र्क आई है, अदरवाइज मार्क्स के हिसाब से जो है इनकी रैंकिंग क्या है, सेम है, दोनों सेम रैंक पे आ सकते हैं। नेक्स्ट मैं रेंडमली नाम जो है अनाउंस कर देती हूँ। मोहन चौधरी हैं फोर्थ रैंक पे, जितेंद्र कुमावत फिफ्थ रैंक पे, विक्रम सिंह सिक्स्थ रैंक पे, विकास बिश्नोई सेवेंथ रैंक पे, सुमन एट्थ, गगन गिल नाइन। गगन भी अच्छे जो है स्कोरर बन सकते थे, मैंने इनका वो देखा था रिव्यू, बट गगन आपको थोड़ा सा एफर्ट और करना है, थोड़ा आप काम कीजिए इस पे, काफी अच्छा कर लेंगे। दीपक टेंथ रैंक, रजत कुशवाहा, रजत आपको भी और मेहनत की ज़रूरत है। अभी थोड़े दिन पहले ही मैं आपका जो है किसी और चैनल पे, किसी और कोचिंग के टेस्ट पेपर पे जो है टॉप रैंक में और बाकायदे आपके जो है वो वक्तव्य उस पे आ रहे थे कि फर्स्ट रैंक आपने कैसे प्राप्त की। तो फर्स्ट रैंक अगर आप 50 नंबर में पा रहे हैं तो यहाँ 150 नंबर में भी आपको टॉप 10 में आने की ज़रूरत है। आप, आपको 11वें नंबर पे आना शोभा नहीं देता है, थोड़ा सा मेहनत आप और कीजिए। नेक्स्ट मुकेश चौधरी 12वें नंबर पे, पुखराज सिंह 13वें नंबर पे, सुरेश कुमार 14 नंबर, मिलन भट्ट 15 नंबर, चिरिपाल सिंह आधा 16 नंबर, बजरंग बिश्नोई 17 नंबर।
अक्षय 18 नंबर पे हैं, नंद किशोर 19 नंबर पे, समता दाधीश 20 नंबर पे, मदन चौधरी 21 नंबर पे, दीपक मेघवाल 22 नंबर पे। नेक्स्ट विजेंद्र सिंह, विजेंद्र आपको भी थोड़ा सा आप हिल गए हैं ऐसा लग रहा है, छुट्टियों में लॉकडाउन में गैप मिल गया आपको, बट ये नहीं होना चाहिए। ओके, 23वें रैंक पे विजेंद्र हैं। हेमेंद्र 24वें नंबर पे, सुनील विश्नोई 25, सतराम सिंह 26, संतोष 27, विजय सिंह 28, दयाराम 29, हरीश भादु 30 नंबर पे। हरीश भादु अगेन ये एक ऐसा नाम है जो पहले जो टेस्ट हुआ करते थे ये टॉप 10 में आता था। तो हरीश जी बस मैं आपको ये कहना चाहूँगी कि अभी ऐसा नहीं होना चाहिए, आप इतने लूज नहीं हो सकते हैं। देखो जितने स्टूडेंट्स, अ, मुझसे जुड़े हुए हैं, जो मेरी कोचिंग से हैं या जो मेरे रेगुलर टच में रहते हैं, मुझे हर किसी का नाम ध्यान है। एंड हरीश आपका नाम इसलिए ध्यान है क्योंकि जब भी रिजल्ट में एनालिसिस, अ, करती थी या रिजल्ट को जब भी मैंने रिव्यू लिया है उसमें कहीं ना कहीं टॉप 10 में आप मुझे दिखते रहते थे, टॉप रैंकर्स में थे। तो अभी यहाँ पे आप 30वें नंबर पे आ रहे हैं। ए ग्रेड का आना is good, A grade आपने पाया है, ये अच्छी बात है, बट इसकी रैंकिंग को थोड़ा आप और ऊपर ले आइए, ठीक है। हर्ष पुरबिया, हर्ष, हर्षा, सॉरी हर्षा पुरबिया, हर्षा ने अच्छा किया है, 31वीं रैंक। रामदयाल खीर 32, भवानी सिंह 33, राजेश कुमार गुप्ता 34, ममता चाहार 35, राजेश बागोरिया 36, संदीप 37, दाऊद 38, अगेन दाऊद 38वां नंबर is not acceptable, आपको थोड़ी और मेहनत करनी पड़ेगी, आपसे 38वां रैंक जो है वो एक्सपेक्ट नहीं करती मैं। चंद्र प्रकाश 39, प्रशांत शर्मा 40, दिनेश 41, मयूर 42, नौरंगी विश्नोई 43, विक्रमादित्य 44, सुरेंद्र केदार 45, पवन स्वामी 46, लोकेश 47, सुरेश कुमार 48, उर्मिला 49, टीनू जांगीर 50, केदारमल शर्मा 51, मोहन चौधरी 52, विक्रम सिंह 53, सुमन शेखावत 54, बजरंग लाल मीणा 55, अजय जोशी 56, अभी 57, रमन भारद्वाज 58, Raspal Kaur 59, Sheetal Kumari 60, Jagdish Patidar 61, Dinesh Kumar 62, Hariom 63, Poonam Tanwar 64, Prabha Chaudhary 65, Sonia 66, Samod Singh 67, Ashapuri 68, Rinku 69, Rachna Chaudhary 70, Chandra Prakash 71, Jagdish Ram 72, Mukesh Kumar Saini 73, Mukhtar 74, Madhumitra. Lado ऐसा नहीं चलेगा, ठीक है, बस एक ही शब्द बोल रही हूँ, ऐसे नहीं चलेगा। ये रैंकिंग आपके लिए नहीं है, आप इस रैंकिंग पे नहीं हो सकते हैं। टॉप रैंकर्स कभी आप हुआ करती थी, आप इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखिए। 75 रैंक जो है आपके लिए नहीं है, कोशिश कीजिए टॉप 10 के लिए। प्रियंका 76, सुरेश कुमार यादव 77, गौरव टाक 78, राम 79, ईश्वर प्रताप 80, राम जाट 81, लोकेंद्र सिंह 82, अशोक कुमार 83, गौरांग 84, जितेंद्र 85, कैलाश चंद्र 86, कृष्णा मंदा 87, एकता 88, सीताराम कुमावत 89, पूनम चौधरी 90, देवीलाल 91, मदन लाल 92, राम सिंह बिजारनिया 93, इंद्राज 94, हरिओम हरिमोहन सैनी 95, पिंकी सोनी 96, राम सहाय 97, किरोड़ीलाल मीणा 98, नीरज इंदौलिया 99, नागेंद्र 100, उषा मीणा 101, विवेक सूरा 102। विवेक अगेन आपकी रैंकिंग भी ये नहीं होनी चाहिए, मेहनत करो, ठीक है। विजेंद्र सिंह, विजेंद्र जी आप भी ढीले डाले पड़ रहे हैं, नहीं चलेगा ऐसे। 103 नंबर पे विजेंद्र हैं। रमेश कुमार यादव 104, शिवशंकर 105, लक अजीत सिंह 106, लकी 107, लाला राम 108, प्रकाश बालोडा 109, गौतम पटेल 110, बिंदु 111, ओम प्रकाश 112, श्याम सिंह शेखावत 113, मनोज 114, मुकेश मीणा 115, जितेंद्र ठोलिया 116, वित्रा 117, हर्षल 118, मनोज सैन 119, विक्रम यादव 120। अब मुझे पता नहीं है ये कौन विक्रम यादव हैं, लेकिन अगर ये हमारे कोचिंग के विक्रम यादव हैं तो ये रैंकिंग इनको भी शोभा नहीं देती, क्योंकि काफ़ी सारे लाइब्रेरी के ग्रुप्स को जो है, जहाँ तक मैं समझ रही हूँ, अगर मेरे यहाँ के स्टूडेंट हैं तो ये काफ़ी सारे ग्रुप्स को भी लीड करते हैं, तो ये रैंकिंग इनको शोभा नहीं देती है। मयंक दवे 121, दामोदर कलावत 122, निर्मला यादव 123, संजीव 124, कीर्ति 125, राजू राम 126, मोहित मेवाड़ा 127, राजपाल 128, अशोक चौधरी 129, तुलसी शर्मा 130, विनोद बेनीवाल 131, नरेन 132, जोगाराम 133, पवन मूंद 134, दीपक लोहारा 135, ये पता नहीं किसका नंबर है, नाम नहीं इन्होंने मेंशन किया, 136, मोहन 137, सुनीता गोस्वामी 138, सुनील चौधरी 139, शाश्वत पाटीदार 140, मनीषा पारिख 141, सतीश 142, मंजू कुमारी 143, प्रतिभा 144, सहदेव गुज्जर 145, धर्मेंद्र 146, जितेंद्र 147, इंदिरा धायल 148, सुमन 149, गौरव 150, रोहित ताश्व 151, सुनीता शर्मा 152, पुष्पा 153, मदन मोहन सोनी 154, प्रभा ठाकुर 155, नीता मेहता 156, वंदना मेहता एक सौ सत्तावन, मोहित गौर एक सौ अंठावन, प्रियंका जांगीड़ एक सौ उनसठ, दीपक शर्मा 160, सृजन 161, रामकिशोर कुमार एक सौ बासठ, महेंद्र जाट एक सौ तिरसठ, अलका शर्मा एक सौ चौंसठ, एस एन ए don't know कौन है ये एक सौ पैंसठ, अनीता एक सौ छाछठ, ए आर गौर एक सौ सड़सठ, रमेश कलावत एक सौ अड़सठ, विजय एक सौ उनहत्तर, ज्ञान 170, भैरव सिंह 171, निमिषा 172, अनीता 173, रजनी 174, शिवानी चौरसिया 175, पुष्पा वर्मा 176, गीत 177। मतलब स्टार्टिंग स्टार्टिंग से केवल बॉयज बॉयज ही आ रहे थे। मधुमित्रा के बाद I think अभी गर्ल्स का जो है वो स्टार्ट हुआ है, बट गर्ल्स को थोड़ा और ऊपर आना चाहिए, गर्ल्स काफी नीचे हैं भाई। रवि चरण 178, किरण एक सौ उन्यासी, ये मैं नहीं हूँ, ये कोई और किरण होंगी। हितेश पाटीदार 180, शिवानी विश्नोई 181, मीनाक्षी 182, नीतू 183, उपेंद्र सिंह 184, रेनू एक सौ पिचासी, वैभव एक सौ छियासी, बाबूलाल एक सौ सत्तासी, विंता विश्नोई एक सौ अट्ठासी, सुप्रीता एक सौ नवासी, सुशील कुमार एक सौ नब्बे, रितु शेखावत एक सौ इक्यानवे, आर एस चौहान एक सौ बानवे, देवव्रत दौसाद एक सौ तिरानवे, पिंकी एक सौ चौरानवे, रानी एक सौ पंचानवे। अब यहाँ से एक सौ पंचानवे के बाद जो है वो माइनस वाले स्टार्ट हो रहे हैं, सॉरी जीरो वाले जो है वो जीरो जीरो वाले स्टार्ट हो रहे हैं। बालकिशन शर्मा ये हैं एक सौ छियानवे नंबर पे।
विनोद बुनकर एक सौ संतानवे ज़ीरो नंबर के साथ, स्नेहा व्यास एक सौ संतानवे नंबर पे हैं, एक सौ संतानवे, एक सौ संतानवे, एक सौ संतानवे, एक सौ संतानवे। ओके, ये रैंकिंग यहाँ से गड़बड़ हो रही है क्योंकि ज़ीरो ज़ीरो इन्होंने ले रखा है। एक सौ संतानवे पे ये रहे, देन स्नेहा एक सौ अंठानवे पे आ गई, माया एक सौ निन्यानवे पे आ गए, भूपेन दो सौ पे आ गए और रवि कुमार बैरवा दो सौ एक पे आ गए। ये हमारे टोटल जो है, मैंने पूरे के पूरे आपके जितने भी दो सौ एक स्टूडेंट्स थे, मैंने पूरे दो सौ एक स्टूडेंट्स को जो है आपके सामने रख दिया कि उनके क्या-क्या मार्क्स थे, किसके किसके और कहाँ कहाँ कितना किन्होंने जो है वो गेन किया है और कितने वो क्वालिफाई हुए हैं। अब एक बात मेरे नहीं समझ में आती, ये जो first rank, second rank, third rank है, ठीक है, टॉप रैंक में आए हैं, मार्क्स भी इन्होंने अच्छे गेन किए हैं। राजेश दो सौ पंचानवे, देन दो सौ बयानवे, दो सौ बयानवे। अब आप तीनों मुझे ये बताइएगा, आप टॉप स्कोरर हैं और जो भी क्वेश्चन एक सौ पचास क्वेश्चन दिए गए थे, एक सौ पचास क्वेश्चन में से चौदह क्वेश्चन जो है मेरे पास रिपोर्ट किए गए हैं, यानी कि चौदह क्वेश्चन में स्टूडेंट्स ने मुझे आपत्तियां दी हैं। तो अगर चौदह क्वेश्चन मुझे रिपोर्ट किए गए हैं, that means अगर उन चौदह क्वेश्चंस को हम लोग थोड़ा सा हटाएं, चौदह में से अगर मैं सात को भी जो है ऐसा मानूं कि उनमें कहीं कोई प्रॉब्लम है, तो या तो क्वेश्चंस करेक्ट है, स्टूडेंट्स को जो है वो ठीक तरीके से करने नहीं आया क्वेश्चन, या तो समझ में नहीं आया, या फिर वो क्वेश्चन बच्चे ने पढ़ा नहीं है, और नहीं तो क्वेश्चन, अ, जो है वो क्वेश्चन में कहीं प्रॉब्लम है, बट स्टूडेंट्स की साइड से जो है टॉप रैंक आने के लिए कुछ ना कुछ ऐसा किया गया है जिससे मार्क्स उनके हाईएस्ट आए हुए हैं। तो आप तीनों जो है, देखिए मैं आप लोगों का नाम अनाउंस कर रही हूँ, आप तीनों मुझसे पर्सनली बात कीजिए, nine four six zero three four five one seven eight. आप मुझे इस नंबर पे पर्सनली मुझसे बात कीजिए और मुझे कंफर्म कर दीजिए कि सारे क्वेश्चंस करेक्ट थे, ठीक है, ताकि जो क्वेश्चन बच्चों ने रिपोर्ट किया है उनको हम आंसर कर सकें कि हाँ ये क्वेश्चन करेक्ट हैं और इसका एक्सप्लेनेशन जो है टॉपर्स ने हमें दिया है। तो इस तरीके से देखो, अंधेरे में रखना जो है ये कहीं ना कहीं गलत होगा। अगर क्वेश्चन गलत है तो वो गलत होना चाहिए, और अगर गलत है तो टॉपर्स के इतने मार्क्स नहीं आने चाहिए। लेकिन अगर जेन्युइनली टॉपर्स के इतने मार्क्स आ रहे हैं तो क्वेश्चन अगर सही भी है तो भी जिन बच्चों को ये गलत लगता है या जो बच्चे वो कंफ्यूज हैं, तो मुझे नहीं लगता कि उनके कंफ्यूजन को क्लियर करना किसी भी तरीके की मतलब, आ, कोई सोचने वाली बात होगी। कंफ्यूजन को हमेशा क्लियर करते हुए चलना चाहिए, क्योंकि चार पांच क्वेश्चंस तो ऐसे हैं जो पर्सनली बच्चों ने मुझे व्हाट्सअप करके बोला है कि मैम, अ, ये क्वेश्चन का आंसर हम लोगों ने अलग-अलग जगहों पे जो है वो ये ऑप्शन पड़ा है, बट आपने ये दिया है। तो जिन स्टूडेंट्स ने वो क्वेश्चन का ऑप्शन जो मैंने दिया है वो अगर किया है तो वो क्यों किया है, उनको एक्सप्लेनेशन पता होगा। तो मैं चाहती हूँ वो आगे आएँ और वो बताएं इस चीज़ को, और ये अच्छा रहेगा, दूसरे स्टूडेंट्स भी इससे बेनिफिट ले सकेंगे। चलो, एक तो ये बात थी, ये हमने पूरा का पूरा जो है वो एनालिसिस कर लिया कि हमारे जो है वो रैंक्स क्या थे। अब आप लोगों को पता है ट्वेंटी नाइन्थ को सेकेंड ग्रेड का जो है आरपीएससी वाला जो सेकेंड ग्रेड जो होने वाला है दो अगस्त को, उस एग्जाम का जो है हम लोग मॉक टेस्ट लेंगे। उनतीस तारीख को है, सुबह दस बजे अपलोड होगा और तीस तारीख को सुबह दस बजे तक आप उसको कर पाएंगे। पेपर का पैटर्न मैं कोशिश करूंगी कि जिस तरीके से आरपीएससी में आना संभावित हो या जैसा आता है, जैसा बन के आना चाहिए, उस तरीके का बिल्कुल बना करके देंगी दूंगी। तो जो लोग दो अगस्त को पेपर देने जा रहे हैं वो ये सोच करके चलें कि ये उनके उस एग्जाम से पहले का एक फाइनल जो है, एक बोलते हैं ना कि आपने अपनी तैयारी कितनी की, उस तैयारी का निचोड़ एक जो है वो फाइनल टेस्ट के रूप में लिया जाए। तो वो जो मैं टेस्ट लूंगी वो एक तरीके से आपका फाइनल निचोड़ की तरह होगा। उसमें आप कितने नंबर पाते हैं उनसे आप खुद की अपनी प्रिपरेशन को आप जज कर पाएंगे। तो आप लोग सेकेंड ग्रेड के लिए अगेन तैयारी कीजिए, उनतीस को फिर वापस एक टेस्ट के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए बाकी कोई अगर दिक्कत हो तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। दूसरे वीडियोस जो हम अपलोड करते रहते हैं, आपके काफ़ी काम के वीडियो होते हैं, आप उनको देखा कीजिए, ठीक है, देखा कीजिए। सब चैनल सब्सक्राइब करके रखिए ताकि कोई नोटिफिकेशन हो तो वो आपको मिलती रहे। चलिए, ओके, बाय।